Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हमारा राजस्थान जो बुक है उसमें हमारी सिक्स क्लास पूरी हो चुकी है, क्वेश्चन आंसर भी complete हो गए हैं और उससे पहले हम लोगों ने उसे रीड कर लिया था। हमने सेवन्थ क्लास जो है वह भी स्टार्ट कर दी थी। लगभग छह चैप्टर जो है वो मैंने आपको यहाँ पढ़ा दिए हैं। आपने नहीं पढ़े हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप वो देखिएगा, वहाँ पर सभी लगे हुए हैं और सभी वीडियो वहाँ पर आपको मिल जाएँगे। और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देखिए ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल बटन को प्रेस ज़रूर करना है, तभी आपको जो भी आगे जो वीडियो आता है उसका नोटिफिकेशन मिल सकता है। कई बच्चे अब बोलते हैं कि हमें नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, उसका कारण यही है कि वो बेल बटन पर प्रेस नहीं करते हैं। तो देखिए, हमारा राजस्थान क्लास सेवन्थ की जो बुक है ये वही बुक है जो कि आपकी अभी स्कूल में चल रही है, जिसको आप न्यू बुक कह रहे हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्लास सेवन्थ का हम लोग छह चैप्टर जो है वह complete कर चुके थे। देखिए मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, ये आपकी बुक है और यहाँ पर हमने वन का चैप्टर जो है फर्स्ट पढ़ लिया था, खनिज संसाधन पढ़ लिए थे, कृषि और सिंचाई का भी पढ़ लिया था, कृषि विपणन पढ़ा था, राजस्थान में व्यापार पढ़ लिया था और यहाँ के प्रमुख शासक भी पढ़ लिए थे। ठीक है, अब हम नेक्स्ट चैप्टर करेंगे आजादी का आंदोलन और राजस्थान। आप चाहे 1st grade की तैयारी कर रहे हो, 2nd grade की कर रहे हो, वहाँ आपके राजस्थान का जीके तो पूछा ही जा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये सभी चैप्टर जो हैं वह राजस्थान की geography से संबंधित हैं, तो ये आपको करने ही पड़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर, चैप्टर नंबर सेवन, आजादी का आंदोलन और राजस्थान। राजस्थान में अजमेर पर अंग्रेजों का सीधा आधिपत्य था, यानी यहाँ इनका सबसे सीधा जो है वो कंट्रोल रखते थे ये। शेष राजस्थान पर राजा महाराजाओं का शासन था, इसलिए यहाँ संघर्ष का स्वरूप थोड़ा भिन्न था। अंग्रेजों ने देसी रियासतों के कामकाज में हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिया था, जिससे यहाँ के सामाजिक ताने बाने में बदलाव आया। इसके विरुद्ध यहाँ के किसानों और जनजातियों ने आवाज उठाई और संघर्ष किया। कालांतर में विभिन्न रियासतों में प्रजामंडल की स्थापना हुई और प्रजामंडलों ने लोगों में राजनीतिक चेतना जागृत की एवं बाद में राजस्थान के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब ये पैराग्राफ जो है इसमें आपको याद करने का कुछ नहीं है, अंडरलाइन भी नहीं करूँगी क्योंकि यहाँ लिखने का भी कुछ नहीं है, लेकिन इस चीज को समझिए कि यहाँ पर बहुत बड़ी बात कह दी है। वो क्या कि यहाँ पर जो राजस्थान में अंग्रेज जो हैं वो सबसे पहले अजमेर जो है इसको अपना मुख्यालय बनाते हैं और यहाँ अपने आधिपत्य जो है स्थापित करते हैं। शेष जो राजस्थान होता है वहाँ पर राजा महाराजा उनका शासन था। और अब क्या था, ये अंग्रेज जो हैं इनका सीधा संपर्क राजा महाराजाओं से हो जाता है और ये कुछ संधियाँ वगैरह करते हैं और क्या करते हैं कि इनको अपने अंडर में कर लेते हैं। और अंग्रेज जो हैं इनकी राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक सभी जो जीवन होता है उसमें हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर देते हैं, जिस वजह से यहाँ पर क्या होता है, सामाजिक ताने बाने में बदलाव आ जाता है, लोग परेशान हो जाते हैं और इस वजह से यहाँ क्रांति होती है, जिसे हम राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नाम से जानते हैं। फिर क्या होता है, धीरे-धीरे जो है राजनीतिक चेतना जो है वह बढ़ती जाती है, किसान जनजाति जो है वो भी आवाज उठाने लगती हैं और संघर्ष करने लगते हैं। कुछ समय बाद जो है यहाँ पर रियासतों में प्रजामंडल की स्थापना होती है। और ये क्यों होती है, इसका उद्देश्य होता है लोगों में राजनीतिक चेतना जो है उसको जागृत करना। और उसके बाद ही राजस्थान का जो एकीकरण है वह भी प्रारंभ हो जाता है, जो कि 1 नवंबर 1956 तक चलता है। ठीक है, तो ये वो पूरा पैराग्राफ जो है वो इम्पोर्टेंट है। अगर आप 2nd grade के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो syllabus वहाँ पर देखिएगा। सबसे पहले आपको पढ़ना है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, उसके बाद किसान और जनजातीय आंदोलन पढ़ने होंगे, फिर उसके बाद जो है प्रजामंडल की स्थापना कैसे होती है, कौन करते हैं, ये आपको पढ़ना होगा, और फिर राजस्थान के एकीकरण में जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई वो आपको पढ़ना होगा। तो ये बिल्कुल सीक्वेंस में ही है, syllabus में भी सीक्वेंस में दिया गया है, ताकि आपको ऐसे नहीं करना है कि पहले आप प्रजामंडल आंदोलन पढ़ लो और उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को पढ़ो। सीक्वेंस में चलोगे तो चीजें जो है वो अच्छे से समझ में आएँगी। राजस्थान में किसान आंदोलन। मध्यकाल में राजस्थान में जागीरदारों एवं किसानों के बीच अच्छे संबंध थे। जागीरदार किसानों को अपने जागीर में बसने के लिए प्रोत्साहित करते थे, परंतु अंग्रेजों एवं राजाओं के मध्य सहायक संधि होने के बाद अंग्रेजों ने राजाओं से नगद लगान वसूलना प्रारंभ कर दिया। राजाओं ने ये राशि जागीरदारों से एवं जागीरदारों ने किसानों से वसूली। अंग्रेजों के साथ राजा एवं जागीरदार ऐशो आराम में पड़ गए और ये भार किस पर आ गया? किसानों पर आ गया और उन पर लागतें बढ़ा दी गईं। किसानों से बेगार ली जाने लगी। परेशान होकर किसानों ने विरोध में आंदोलन किया, जिनमें से प्रमुख आंदोलन है। अब देखो क्या होता है कि अंग्रेज जो हैं वो यहाँ आकर बस जाते हैं और क्या करते हैं कि इन अंग्रेजों और राजाओं के बीच में हो जाती है सहायक संधि, ठीक है। और उसके बाद अंग्रेज जो है वो राजाओं से कहते हैं कि भाई इतने एरिया का जो लगान है वो आपको नगद हमें देना है। राजा क्या करते हैं, जागीरदारों को कहते हैं कि तुम भाई तुम्हारा काम है ये कि किसानों से कैसे तुम लेकर आओगे, ठीक है, किसानों से लेकर आना है। तो जागीरदार जो होते हैं वो सारा का सारा किससे वसूलते हैं, किसानों से वसूलते हैं। उनको कोई लेना देना नहीं होता है कि किसानों के फसल हुई है या नहीं हुई है। वहीं राजा को इन चीजों के बारे में तो पता ही नहीं होता था, वो तो ये सोचता था हर वर्ष फसल होती है और लगान किसान दे देते हैं, जबकि जागीरदार जो है वो किसानों का खून चूसने लगा था। अब क्या होता है कि जो अंग्रेजों के साथ राजा और जागीरदार जो हैं वो तो ऐशो आराम में पड़ जाते हैं और ये सारा भार किसानों को झेलना पड़ता है, उनकी लागतें बढ़ जाती हैं। तो अब किसान क्या करेंगे? आंदोलन करेंगे, जिनमें से प्रमुख आंदोलन है, सबसे पहले है बिजोलिया आंदोलन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में कई बार यहाँ से क्वेश्चन आया है। भारत में एक संगठित किसान आंदोलन की शुरुआत का श्रेय मेवाड़ के बिजोलिया किसान आंदोलन को जाता है। इस आंदोलन की प्रमुख विशेषता यह थी कि यह 24 वर्ष तक, कितने वर्ष तक? 24 वर्ष तक चला, जो कि राजस्थान का ही नहीं बल्कि भारत का सबसे बड़ा आंदोलन कहलाया और यह पूरी तरह से अहिंसात्मक रहा, कोई हिंसा नहीं हुई इसमें। बिजोलिया जो वर्तमान के भीलवाड़ा जिले में है, तत्कालीन मेवाड़ रियासत का ठिकाना था। ये आंदोलन धाकड़ जाति के किसानों द्वारा प्रारंभ किया गया। ये आंदोलन मुख्यतः तीन चरणों में बटा हुआ था। प्रथम चरण अठारह सौ सत्तानवे से 1914 तक चला और दूसरा चरण 1914 से 1923 तक चला और तीसरा चरण चला 1923 से 1941 तक। ठीक है, अब बिजोलिया जो है वह कहाँ था? वर्तमान जो भीलवाड़ा जिला है वहां पड़ता है बिजोलिया, और उस समय ये मेवाड़ रियासत का क्या था? ठिकाना था। यहाँ पर आंदोलन कौन करते हैं? धाकड़ जाति के किसान करते हैं, ये जाट थे। ठीक है, और ये तीन चरणों में बढ़ता है ये आंदोलन, क्योंकि ये पूरी तरीके से समाप्त नहीं होता है। प्रथम चरण जो होता है, यहाँ जो इनकी जो आम जनता होती है वही आंदोलन का नेतृत्व कर रही थी। दूसरे चरण में जो शिक्षित पढ़े लिखे लोग थे जो कि यहाँ के किसानों को जागरूक करते हैं, उनके द्वारा चलाया जाता है। ठीक है, फिर धीरे धीरे करके यहाँ पर जो नए व्यक्ति जो हैं वो जुड़ते जाते हैं और अंत में 44 साल के बाद 1941 में ये आंदोलन समाप्त हो जाता है। अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में राव कृष्ण सिंह के समय बिजोलिया की जनता ने चौरासी प्रकार की लागतें जो है वो ली जाती थी। तो ये जो था ना राव कृष्ण सिंह, इससे पहले जो है ना जो जागीरदार था उसके समय ये समस्या नहीं थी। ठीक है, क्योंकि उसका कोई भी कार्य नहीं होता था कि किसानों को वो परेशान करे। लेकिन जैसे ही ये राव राजा जो बनता है कृष्ण सिंह, ये क्या करता है, अठारह सौ सत्तानवे में बिजोलिया की जनता पर चौरासी प्रकार के कर लगा देता है। कि तो क्या करते हैं, जब कर लगा देता है तो यहाँ के किसान परेशान हो जाते हैं। तो वो लोग जो है वो आपस में बैठकर जो है बात करते हैं और एक गंगाराम धाकड़ होता है, वहां पर ये मृत्यु भोज पर इकट्ठा होते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं कि यहाँ से दो व्यक्ति जो हैं वो महाराणा के पास जाएंगे और वहां जाके इस राव कृष्ण सिंह की शिकायत करेंगे। तो मेवाड़ के महाराणा जो है वो उनकी हेल्प करेंगे। तो यहाँ पर नानजी और ठाकरी पटेल जो है इनको भेजा जाता है मेवाड़ महाराणा से इस राव कृष्ण सिंह की शिकायत लेकर।
तो ये क्या करता है कृष्ण सिंह, जैसे ही इसको भनक पड़ती है कि ये दो लोग जो हैं ये महाराणा के पास गए हैं, तो क्या करता है, वापिसी पर इनकी रोक लगा देता है, इनको गाँव में आने ही नहीं देता है और ऊपर से नाराज होकर एक नया कर, कौन सा, चंवरी कर जो है वह लगा देता है। किसानों के विरोध के बाद चंवरी कर की लागत माफ कर दी और लगान में छूट दी गई। अब किसान जो है वह विरोध करते हैं। तो ये चंवरी कर क्या होता है कि यहाँ पर गाँव में कोई भी किसान है, उसकी अगर बेटी है और वह उस, उसका विवाह करता है तो उसे कुछ पैसे जो हैं तेरह रुपए या पांच रुपए कुछ लगभग ये ठिकाने में जमा करने होंगे। तो ये किसान क्या करते हैं कि उनके तो हाथ में पहले से ही कुछ नहीं था, धन धान्य नहीं था, पहले से ही परेशान थे और एक और कर जो है किसानों पर लगा दिया जाता है। तो वो तो अपनी कन्याओं का देखिए विवाह करना ही बंद कर देते हैं। सुनते हैं कि दो वर्षों तक इन्होंने, किसानों ने अपनी कन्याओं का विवाह ही नहीं किया। किसान विरोध करते हैं इस चवरी कर का, तो और ऊपर से खेती करना जो है वह भी बंद कर देते हैं। अब कृष्ण सिंह जो है वो क्या सोचता है कि जब ये खेती ही नहीं करेंगे किसान और इस तरीके से क्रांति कर देंगे तो उसके पास जो है लगान जो पहले आ रहा था थोड़ा बहुत वो भी नहीं आएगा। इस वजह से कृष्ण सिंह जो है लागत को माफ कर देता है और लगान में छूट दे देता है। राव कृष्ण सिंह की मृत्यु के बाद, राव कृष्ण सिंह की मृत्यु के बाद एक नया जागीरदार बनता है पृथ्वी सिंह। ये क्या करता है, ये 1906 ईस्वी के लगभग एक और नया कर लगा देता है, तलवार बंधाई कर। ठीक है, कौन सा लगा देता है, तलवार बंधाई कर। किसानों ने साधु सीताराम दास, फतेहकरण चारण और ब्रह्मदेव के नेतृत्व में राव की इस कार्रवाई का विरोध किया। तो जो साधु सीताराम दास हैं, फतेहकरण चारण हैं और ब्रह्मदेव हैं, इनके नेतृत्व में यहाँ पर आंदोलन जो है किसानों के द्वारा किया जाता है। तो ये बिजोलिया किसान आंदोलन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। इस आंदोलन के दौरान श्री विजय सिंह पथिक ने 1917 में ऊपर पंच बोर्ड, ऊपर माल पंच बोर्ड की स्थापना की। उनको माणिक्यलाल वर्मा का भी साथ मिला। किसानों ने पथिक के नेतृत्व में आंदोलन जारी रखा और किसानों ने शांतिपूर्वक सत्याग्रह किया और गिरफ्तार होते भी रहे। तो पहले जो है यहाँ आंदोलन में जो है कौन जुड़ जाते हैं, विजय सिंह पथिक जुड़ जाते हैं और उसके बाद माणिक्यलाल वर्मा जुड़ते हैं। तो देखिए ये धीरे धीरे करके जो है आंदोलन में शामिल होते चले जाते हैं, गिरफ्तारियां भी होती हैं और आंदोलन का जब तीसरा चरण आता है तब वहां जुड़ते हैं जमनालाल बजाज। याद क्या रखना है, दूसरे चरण में विजय सिंह पथिक शामिल हुए, माणिक्यलाल वर्मा हुए, तीसरे चरण में जमनालाल बजाज जो है वो शामिल होते हैं। सन 1941 में मेवाड़ के प्रधानमंत्री राघवाचार्य इनके आदेश से तत्कालीन राजस्व मंत्री डॉक्टर मोहन सिंह मेहता बिजोलिया जाते हैं और किसानों से क्या कर देते हैं, समझौता, और फिर उन्हें उनकी जमीन वापस दिलवाई जाती है। एक लंबे समय के बाद ये आंदोलन समाप्त हो जाता है। अंजना देवी चौधरी, रमा देवी, नारायणी देवी जैसी महिलाएँ जो हैं वो इस आंदोलन में अपना योगदान देती हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए बेंगू किसान आंदोलन। बिजोलिया आंदोलन की सफलता से उत्साहित होकर मेवाड़ के बेंगू ठिकाने में भी किसानों ने जागीरदार के अत्याचार के विरुद्ध आवाज उठाई। किसान मेनाल नामक स्थान पर एकत्रित तथा पथिक से नेतृत्व करने का आग्रह करते हैं। पथिक जी के आदेश से राम नारायण चौधरी ने किसानों का नेतृत्व किया। अब बिजोलिया किसान आंदोलन से प्रभावित होकर बेंगू के किसान जो हैं वो भी आंदोलन कर देते हैं, वो भी यहाँ अत्याचारों के विरुद्ध आवाज उठाते हैं। यहाँ भी वजह वही होती है, ज्यादा लगान लिया जाना। तो विजय सिंह पथिक के आदेश पर बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? राम नारायण चौधरी ने। लंबे संघर्ष के बाद किसानों एवं राजा अनूप सिंह के मध्य समझौता होता है। तो ये अनूप सिंह कौन है? यहाँ का वो ठाकुर है, जागीरदार है, जो कि किसानों से बेगार ले रहा था। तो यहाँ पर आंदोलन होता है और अनूप सिंह और किसानों के बीच में क्या होता है, एक समझौता होता है, जिसे मेवाड़ सरकार एवं रेजिडेंट ने मानने से मना कर दिया। सरकार ने जांच के लिए रेवेन्यू कमिश्नर ट्रेंच को भेजा। किसको भेजा? ट्रेंच को भेजा। पहले तो समझौता हो जाता है, फिर उसकी मनाही हो जाती है। फिर सरकार किसको भेजती है? ट्रेंच को भेजती है कि वहां जाए और वहां पर जो जो भी चीजें चल रही हैं उनको शांत करे, इसलिए इसे भेजा जाता है। रेवेन्यू कमिश्नर ट्रेंच ने गोविंदपुरा में एकत्र किसानों पर, कहां पर? गोविंदपुरा में एकत्र किसानों पर गोलियां चलाई। अब इसको भेजा तो अच्छे काम के लिए गया था, लेकिन ये क्या करता है, वहां जाकर गोलियां चलाता है, गांवों को जलाने का आदेश दे देता है। यहाँ पर रूपा जी और कृपा जी जो धाकड़ हैं वो मारे जाते हैं। कई किसान घायल हो जाते हैं, गिरफ्तार हो जाते हैं। अंत में प्रशासन को झुकना पड़ता है और तिरपन में से चौंतीस लागतें जो हैं वो समाप्त कर दी जाती हैं और बेगार पर भी रोक लगाई जाती है और फिर ये आंदोलन समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो कुछ जो नाम है वो आपको याद रखने हैं। बिजोलिया किसान आंदोलन में कई नाम आए, वो आप याद रखिएगा। बेंगू किसान आंदोलन में जो नाम आया राम नारायण चौधरी, ये बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व करते हैं। किसके कहने पर? विजय सिंह पथिक के कहने पर। यहाँ पर दो किसान कौन मारे जाते हैं? रूपा जी और कृपा जी धाकड़। ठीक है, किस गांव की घटना है ये? गोविंदपुरा गांव की घटना है। यहाँ पर जो गोली चलाने का आदेश कौन देता है? ट्रेंच देता है। और यहाँ पर जो जागीरदार था वो कौन था? अनूप सिंह था। ठीक है।
नेक्स्ट देखिए बूंदी किसान आंदोलन। सन 1926 में पंडित नैनूराम, रामनारायण चौधरी और हरिभाई किंकर के नेतृत्व में बूंदी के किसानों ने भी लाग बाग व बेगार के विरुद्ध आंदोलन छेड़ा। बूंदी के बरण में, कहां पर? बरण में, ठीक है, पुलिस ने एकत्र किसानों पर गोली चला दी, जिससे घटना स्थल पर ही नानक भील जो है इनकी मृत्यु हो गई। अनेक स्त्रियां व बच्चे भी घायल हो गए। बूंदी राज्य सरकार द्वारा 1943 में किसानों की मांगे स्वीकार करने पर आंदोलन की समाप्ति हो जाती है। तो आंदोलन कब तक चलता है? 1926 से स्टार्ट होता है और 1943 तक चलता है। कौन मारा जाता है? नानक भील मारा जाता है। यहाँ पर नेतृत्व कौन करते हैं? पंडित नैनूराम शर्मा, रामनारायण चौधरी और हरि भाई किंकर करते हैं, ठीक है। और देखिए कौन से स्थान पर होता है? बूंदी के बरण में होता है। तो ये बरण जो है इसी वजह से इसे बरण किसान आंदोलन भी कहा जाता है, ठीक है। ये चीज आप याद रखिएगा। तो चलिए आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। हमने तीन आंदोलन जो हैं वो पढ़ लिए हैं। कौन से? बिजोलिया आंदोलन, बूंदी किसान आंदोलन और बेंगू किसान आंदोलन। तो बार-बार इसको आप देखिएगा, क्वेश्चन आंसर जब हम करेंगे तो और भी बातें क्लियर होंगी। Thank you.